कौन है राजस्थान की एसआई नैना कंवल? राहुल के साथ Bharat Jodo Yatra में दिखी। किस मामले में हुई नैना कंवल की गिरफ्तारी? पिछले ही साल राजस्थान पुलिस में ट्रेनी से सब इंस्पेक्टर पद पर तैनात हुई नैना कंवल अपनी पोस्टिंग के दौरान से ही सुर्खियों में है। वजह है उनकी खूबसूरती और वर्दी, जिसकी वजह से नैना खूब चर्चाओं में रही थी। नैना राजस्थान पुलिस में सबसे खूबसूरत पुलिसकर्मी के तौर पर फेमस थीं, लेकिन इस वक्त नैना कंवल चर्चा के साथ साथ मुश्किल में भी हैं। नैना की मुसीबत बढ़ चुकी है। दिल्ली पुलिस एक किडनैपिंग के केस में लोकेशन के लिहाज से रोहतक के नैना के फ्लैट तक पहुंच गई, जिसके बाद पुलिस को नैना के पास से दो बिना लाइसेंस वाली पिस्टल मिली हैं। पुलिस को देखते ही नैना ने पिस्टल को बाहर फेंक दिया, लेकिन तब तक पुलिस सब कुछ देख चुकी थी। अब एक तरफ जहां रोहतक पुलिस ने उन पर आर्म्स एक्ट के तहत केस दर्ज कर लिया है, तो दूसरी ओर उनकी गिरफ्तारी भी हो गई है। राजस्थान पुलिस ने भी उन्हें सस्पेंड कर दिया है। आपको बता दें कि नैना कंवल कांग्रेस की Bharat Jodo Yatra के दौरान राहुल गांधी के साथ भी दिखाई दी थी। उस वक्त भी नैना की तस्वीरें राहुल गांधी के साथ वायरल हुई थीं। नैना का जन्म 1966 में हरियाणा के पानीपत जिले के सुतना गांव में हुआ था। नैना हरियाणा केसरी का खिताब भी जीत चुकी हैं। उनके पिता रामकरण और मां बाला देवी दोनों सरपंच रह चुके हैं। बचपन से ही नैना कुश्ती खेलती रही हैं। उनके पिता और भाई भी कुश्ती के बेहद शौकीन हैं और फिलहाल उनका नाम इंटरनेशनल रेसलर्स की लिस्ट में शुमार है। नैना कंवल की पढ़ाई लिखाई हरियाणा के निडानी से हुई थी, जहां उन्होंने ग्रेजुएशन की डिग्री हासिल की थी। बात करें पहलवानी की तो नैना ने निडानी से ही इसकी शुरुआत की थी। 2018 में नैना रोहतक आ गईं। यहां सर छोटूराम स्टेडियम में कुश्ती की ट्रेनिंग लेने लगी। नैना कंवल कई इंटरनेशनल प्रतियोगिताओं में हिस्सा ले चुकी हैं। उन्होंने 2014 में junior world championship Corsica Europe, 2016 में जूनियर एशियन चैंपियनशिप मंगोलिया, 2018 में ट्वेंटी वर्ल्ड चैंपियनशिप रोमानिया और 2019 में ट्वेंटी वर्ल्ड चैंपियनशिप हंगरी में भारत का प्रतिनिधित्व किया है। इसके अलावा उन्होंने एशिया चैंपियनशिप मंगोलिया में गोल्ड मेडल जीता था। इसके अलावा वो कई अन्य नेशनल और इंटरनेशनल प्रतियोगिताओं में मेडल जीत चुकी हैं। फ्री स्टाइल कुश्ती की पहलवान नैना कंवल की अभी शादी नहीं हुई है। नैना को डांस और संगीत सुनना बेहद पसंद है। नैना ने साल 2011 से कुश्ती खेलना शुरू किया था। Chaudhary Bharat Singh memorial sports school गांव निडानी जींद हरियाणा के अखाड़ा में पहली बार वो गई थी। वो खेल कोटे से राजस्थान पुलिस में सब इंस्पेक्टर भर्ती हुई थी। इस खबर में अभी इतना ही। आप बने रहिए वन इंडिया के साथ।